हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आपका अपने YouTube channel brilliant Shiksha by Anita Chandra में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे summary MADAME RIDES THE BUS in Hindi। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video. In this story the author is trying to present the world as seen from a child perspective. देखिए यहाँ पर जो ऑथर है, जो राइटर है, वो आपको बताना चाहता है कि जो संसार है, जो वर्ल्ड है, वो एक बच्चे के नज़रिए से, प्रोस्पेक्टिव का मतलब नज़रिया, तो एक बच्चे के नज़रिए से जो संसार है वो किस तरह से जो है नज़र आता है। The main character of this story is an eight year old girl Valli who lives near a bus stop in village. तो यहाँ पर एक लड़की की कहानी है जो कि तमिल एक गर्ल है, जो जिसकी उम्र जो है वो आठ साल है और एक वो बस स्टॉप के नज़दीक में रहती है। Valli develop a desire to enjoy ride on the bus. अब देखिए वो डेली अपने घर से जो है वो देखती है किस चीज़ को, बस को आते जाते। तो जब वो बस को आते जाते देखती है तो उसके मन में एक इच्छा, एक पनपती है, एक डिज़ायर पनपती है कि वो भी बस की जो है राइड करना चाहती है। तो देखिए ये किसी भी बच्चे के लिए कॉमन सी बात है, अगर वो बच्चा किसी चीज़ को रेगुलरली देखता है तो उसके मन में डिज़ायर आती है कि आ, मेरे पास भी ये चीज़ होनी चाहिए, चाहे वो खिलौना हो या कोई वो और चीज़ हो। For this purpose she need to reduce her expenses so that she can save enough money for the two way fare. अब देखिए इसके लिए उसे करना क्या था, उसके लिए उसको पैसे इकट्ठे करने थे ताकि वो जो दोनों साइड आने जाने का जो किराया है, फेयर यहाँ पर स्पेलिंग गलत है, आप F A R E fare लिख सकते हैं, तो फेयर मीन्स किराया, तो आने जाने का किराया वो दे सकें। While on her journey, Valli does not want anybody's help and want to feel independent. अब देखिए ये एक बच्चे के क्वालिटी है, जब आप बच्चे के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे जानेंगे तो आपको पता लगेगा कि उस एज में आने के बाद बच्चा इंडिपेंडेंट रहना चाहता है। तो जो वली है वो भी इंडिपेंडेंट यहाँ पर रहना चाहती है। वो चाहती है कि उसके सफ़र में कोई भी उसको हेल्प ना करे, वो किसी की हेल्प नहीं लेना चाहती। She enjoy every bit of a journey to the town. तो शहर में जाने का जो, जो भी जहाँ पे भी जिस जिस रास्ते से वो जाती है वो हर चीज़ को एंजॉय करते हुए जाती है। But she is careful enough to not get to off the bus in the unknown locality. और साथ ही साथ वो इतनी समझदार भी है, वो रास्ते में कहीं पर नहीं उतरती है क्योंकि उसको पता है कि ये जगह उसके लिए अनजानी है। On her return journey a sad incident spoils her mood, but she keeps it to herself. Thus she want to explore more and more, wishes to go for another ride in the future. अब देखिए एक इंसिडेंट हम लोग आगे पढ़ेंगे कि कैसे एक गाय का कोई इंसिडेंट हो जाता है, तो उस इंसिडेंट से उसका मूड जो है ख़राब हो जाता है, लेकिन फिर भी वो किसी को नहीं बताती और वो राइड जो है फ्यूचर में भी जाना चाहती है। So this is the sensitive story of a Tamil girl Valliammai और Valli who is only eight year old. <coughs> तो ये जो स्टोरी है बेटा, ये एक तमिल लड़की की स्टोरी है जिसका फुल नेम है वेलियमाई और शॉर्ट में उसको वली हम लोग बुला रहे हैं। Who is only eight year old, she was curious to know about the outside world. Also she did not have friends to play. अब देखिए दो चीज़ें हैं यहाँ पर, एक तो उसका कोई भी दोस्त नहीं है और दूसरा वो चाहती है अपने घर से बाहर निकलना, वो चाहती है कि बाहर की चीज़ों को वो देखे, महसूस करे, इंजॉय करे।
So she keeps standing inside the doorway of her residence and watch people in the street. This was her favorite pastime. However, she was always mesmerized by the bus journey. Uh, जो है वो अपने घर के जो दरवाजे पे है वो खड़ी रहती है हमेशा और वहाँ से लोगों को जो उसकी गली में जो आने वाले जाने वाले लोग हैं, जो सड़क पर आने जाने वाले लोग हैं, उन सबको देखती है और ये उसका फेवरेट पास टाइम है, अपना टाइम वो इसी तरह से पास करती है। लेकिन वो सबसे ज़्यादा मेस्मराइज का मतलब होता है सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट जो होती है वो होती है बस जर्नी की तरफ। There traveled a bus between her village and the closest city. She started collecting information about the timing of the bus from her neighbors. The bus traveled to the town near her village, which was approximately six miles from her village. अब देखिए एक बस है जो उसके गांव और जो नज़दीक का शहर है वहाँ के लिए वो जाती है। अब देखिए उसे इन्फॉर्मेशन सबसे पहले देखिए कितने इंटरेस्टेड और कितनी इंटेलिजेंट वो चाइल्ड है, वो उस बस की सारी इन्फॉर्मेशन पहले निकालती है टाइमिंग्स के बारे में कि किस समय वो आती है और किस समय वो जाती है, और इवन उसका फेयर क्या है, किराया क्या है, तो उसके लिए वो पैसे भी इकट्ठे करती है। और उसे ये भी पता लग गया कि उसका जो गांव है और उसका जो शहर का जो डिस्टेंस है वो है छः मील। The, the fare was 30 paisa for one way, so Valli started saving money for the bus fare. She planning she planned to travel in the afternoon when her mother was having her nap. अब देखिए नैप का मतलब होता है नींद, छोटी सी झपकी जो हम लोग दोपहर को लेते हैं उसको बोलते हैं nap. Valli was standing on the road side waiting for the bus. अब देखिए क्या करती है, जो वली है उसको पता लग गया कि जो वहाँ का जो एक तरफ का किराया है वो तीस पैसे है, तो इसलिए लिए वो क्या करती है, अपने पैसे इकट्ठा करती है, डबल साइड का आने जाने का किराया इकट्ठा करती है और वो प्लान करती है कि जब उसे जाना है वो दोपहर का टाइम है। क्यों? क्योंकि उसकी जो मदर है वो उस समय सो रही होती है, तो उसके लिए इजी होगा वहां पर। Came, she told the conductor she wants to go to town. The conductor was a jovial person. He called her madam and showed her the seat. The bus was new and painted green and white colour strips. अब देखिए जो बस है वो बिल्कुल न्यू है और जैसे ही वली बस को देखती है उसमें चढ़ जाती है और जो कंडक्टर है वो बड़ा जोवियल पर्सन है, मतलब बड़ा हंसमुख आदमी है, तो वो उसको मैडम बुलाता है और उसको सीट देता है। बट जो वली है वो बहुत ज़्यादा क्यूरियस चाइल्ड है, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट चाइल्ड है, वो कंडक्टर को मना करती है कि मुझे आपको मैडम बुलाने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको आपका फेयर ले लिया है, तो इसलिए आप अपने काम से काम रखें। ये जो है वली उस कंडक्टर को बोल देती है। The bus was comfortable and seats were luxurious. On her journey, she enjoyed watching mountains, green field and palm trees, palm trees, grassland. She was experiencing it all for the first time by her own eyes. अब देखिए उसने पहले इन सब चीज़ों के बारे में सुना था, लेकिन वो पहली बार बस से जा रही है। माउंटेन, ग्रीन फील्ड, मतलब जो भी वहाँ के पहाड़, जो मैदान है, वो सब उसको देखती है, बड़ा इंजॉय करती है first time.
On her way to the town, she saw a young cow that came in front of the bus while crossing the road. The driver blew the whistle and the cow crossed by. अब देखिए जब वो जा रही है तो वो क्या देखती है, वो देखती है एक जो गाय है वो बस के आगे आ जाती है। तो बस के आगे आती है, जैसे ही ड्राइवर हॉर्न मारता है तो जो काव है, जो गाय है, वो वहाँ से क्रॉस कर जाती है। और इस चीज़ को भी देख के देखिए बहुत ज़्यादा वो खुश होती है, बहुत ज़्यादा इंजॉय जो है वली यहाँ पर करती है उस काव का जो भी इंसिडेंट था। All this is very fascinating for Valli, it was like a dream come true for her. तो यहाँ पे वो बड़ी फैसिनेटेड होती है, बड़ी इंजॉय उसको करती है और उसको ऐसा लगता है कि उसका जो सपना था शहर आने का, ये सारी चीज़ें देखने का, वो पूरा हो गया है। She was watching everything but the outside landscape was her pastime. अब देखिए वो अपने आसपास भी सब कुछ वो देख रही है और वो अपनी सीट से नहीं हिली यहाँ पर, और लेकिन उसका जो फेवरेट जो चीज़ें थी वो थी आउटसाइड लैंडस्केप, जो बाहर की सीनरी थी वो उसको एंजॉय कर रही थी। After some time the bus reach the final destination and all the passenger got down. तो अब क्या होता है, थोड़ी देर के बाद जहाँ पर बस ने जाना होता है, जो लास्ट लोकेलिटी, लास्ट लोकेशन रहती है, तो वहाँ पर जाके बस जो है रुक जाती है और सारे के सारे पैसेंजर्स जो है वहाँ से उतर जाते हैं। The conductor asked her to get down but she told that she was there for the bus ride. अब कंडक्टर उसको बोलता है मैडम कि सभी लोग उतर चुके हैं, आप लोग आप भी उतर जाइए, कुछ ब्रेकफास्ट चाय वगैरह जो कुछ भी आपने लेना है, कुछ खाना पीना है वो खा पी लीजिए। लेकिन वो मना कर देती है और वो बोलती है मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बस की राइड के लिए आई थी, बस में सैर करने के लिए आई थी। The conductor smiled listening to her reply. Valli remained on the bus and had taken a return ticket from the conductor. अब जो वली है वो क्या करती है, वहां से रिटर्न टिकट जो है कंडक्टर से ले लेती है और उसे बस से उतरने से मना कर देती है। The bus started on her way back home. She saw the same cow dead by the roadside. This made her heart cry. अब देखिए क्या जो काउ जो पहले उनके बस के आगे से आई थी और वहां से वो उछलती कूदती चली गई थी, तो वो जब वापस आ रहे थे वो वली देखती है वही सेम जो काउ है वो डेड पड़ी थी सड़क के ऊपर, और इससे जो है वली का जो मन बहुत दुखी हुआ और वो बहुत ज़्यादा दुखी हुई। She thus became sad and tried to understand the meaning of life and death in her own terms. She came back home but did not share a word about the journey with her family. अब <coughs> अब देखिए यहाँ पर जो है वली, जो काउ का इंसिडेंट उसके साथ हुआ है, वो बहुत ज़्यादा दुखी होती है और वो अंडरस्टैंड करने की कोशिश करती है, समझने की कोशिश करती है कि लाइफ में डेथ का मतलब क्या होता है अपने हिसाब से। और यहाँ तक आने के बाद वो घर वापस आती है। वापस आने के बाद वो एक भी मोमेंट किसी के साथ भी शेयर नहीं करती, not with her mother, not with her father.
अब देखिए कंक्लूजन की बात करते हैं। The story illustrate the desire of a small girl and how a bad incident make her understand the matter of a life and death. तो देखिए यहाँ ये जो स्टोरी है ये हमें बताती है कि एक छोटी जो लड़की है उसकी डिज़ायर्स क्या थी और कैसे एक छोटे से इंसिडेंट ने उसकी लाइफ को, उसकी अंडरस्टैंडिंग को चेंज कर दिया लाइफ और डेथ के बारे।